Gulbarga शहर में कुछ दिन पहले Riyazuddin Usama नामी एक नौजवान शख्स का काफ़ी कम उम्र में इंतकाल हुआ था। ये एक वॉलीबॉल टीम का हिस्सा था और उसामा की ख्वाहिश थी कि शहर के Dilshad Function Hall के अपोजिट मौजूद पानी की टाकी गार्डन में एक टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया जाए। पर अचानक हुए इंतकाल के बाद उसामा के दोस्तों ने अपने दोस्त की याद में 20 October को Volleyball Tournament ऑर्गेनाइज करने का ऐलान किया है। इस मौके पर एजाज एंड टीम ने उसामा की कमी को महसूस करते हुए कहा, 20 October को Dilshad Function Hall के अपोजिट गार्डन में District Level Volleyball Tournament organise किया गया है। Riyazuddin Usama के नाम से यह टूर्नामेंट खिलाया जा रहा है, जिसमें उसामा के चाहने वाले और शहर के अवाम को शिरकत करने की गुजारिश की गई है। इस टूर्नामेंट से जुड़ी डिटेल जानने के लिए आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें।
अस्सलाम वालेकुम सभी को। अ, मैं आज यही कहने के लिए आया हूँ कि एक वॉलीबॉल टूर्नामेंट रखा गया है जो हमारे दिलों की धड़कन, हमारी जान, अ, हमारे एक ख़ास दोस्त दिल के आज भी मौजूद है और Riyazuddin Usama के नाम से टूर्नामेंट कराया जा रहा है, क्योंकि वो आज दुनिया में नहीं है लेकिन हमारे दिलों में हमेशा मौजूद रहेंगे। तो मैं अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फ़रमाए कि Riyazuddin Usama के नाम से टूर्नामेंट है और ये टूर्नामेंट, अ, 20 तारीख के दिन है। अ, इंशाअल्लाह 4 बजे से वो मैच स्टार्ट होगा। Gulbarga डिस्ट्रिक्ट के ये टीम आने वाले हैं और ये टूर्नामेंट Gulbarga डिस्ट्रिक्ट है। अ, जैसा कि बीदर, अलन, अ, चितापुर, शाबाद, ऐसे Gulbarga के चिंचोली, ये टीम्स आने वाले हैं, इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। और मैं सभी टीमों से गुजारिश करता हूँ कि वो आए, अच्छा परफॉर्मेंस करे, अच्छा खेले, उसामा की याद को ताज़ा करे। और फिर से मैं सभी Gulbarga वालों को बोलना चाहूँगा कि, अ, 20 तारीख यानी इतवार यानी संडे के दिन वो टूर्नामेंट का मैच है, अ, और फाइनल भी जब ही होगा, एक ही दिन का ये टूर्नामेंट है। तो मैं सभी Gulbarga से गुजारिश करता हूँ कि इस टूर्नामेंट को देखने के लिए और उसामा के जितने भी चाहने वाले हैं वो भी शामिल हो। और हमारे जो टीम है, अ, जो पानी की टाकी गार्डन की जो टीम है, तो पूरी टीम मेहनत करके अल्हम्दुलिल्लाह टूर्नामेंट को सक्सेस करने की कोशिश करेंगे, उसकी याद को बरकरार रखने की कोशिश करेंगे। हम आसानी से नहीं भूल सकते, उसामा को भूलना मुश्किल है। हमारी जब तक सांस है उसामा की यादें हमारे दिलों में मौ-, मौजूद रहेगी और हमारे हर चीज़ में वो हमारे साथ है, आज भी हमारे साथ है, कल भी था और हमेशा रहेगा। मैं उसामा के लिए एक दो लाइन बोलना चाहूँगा कि ए उसामा तेरी दोस्ती पर हम नाज़ करते हैं, ए उसामा तेरी दोस्ती पर हम नाज़ करते हैं, हर वक्त तुझसे मिलने की खुदा से फरियाद करते हैं। हमें पता नहीं क्यों तू हमें छोड़ गया, हमें पता नहीं क्यों तू हमें छोड़ गया, हम नींद में भी तेरे से बात करते हैं। तो मैं यही कहूँगा कि उसामा की याद, एक याद को ताज़ा करने के लिए उसकी तमन्ना थी, उसका एक सपना था, ख्वाहिश थी कि गार्डन में पानी की टाकी जो Dilshad Function Hall के पास है वो वहाँ पे टूर्नामेंट कराने की। आज वो हमारे बीच नहीं है लेकिन हमेशा हमारे बीच रहेगा और ये हमारी टीम है। मैं हमारी टीम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ इस टूर्नामेंट को सपोर्ट करने के लिए और मैनेजमेंट के लिए। और बहुत से लोग हैं, इंशाअल्लाह फाइनल के दिन सब लोग मिलेंगे, मुलाकात करेंगे।
और ये जो एड्रेस है पानी की टाकी गार्डन Dilshad Function Hall के पास, और हमारा महाराजा होटल जो पुराना महाराजा होटल है महबूबनगर चौक के पीछे, वहाँ पे टूर्नामेंट है। टाइमिंग जो है इस टूर्नामेंट की टाइमिंग चार बजे से स्टार्ट होगा और वो ख़त्म जो है ठीक बारह से एक बजे तक उसका टूर्नामेंट का फाइनल होगा। हमारी कोशिश है कि अच्छे से अच्छा टूर्नामेंट को कराना है, एक हाई लेवल पे एक इतिहास बनाना है। इतिहास बनाना चाहते हैं हम उसामा के नाम से जो टूर्नामेंट करा रहे हैं कि Gulbarga में आज तक टूर्नामेंट वैसा नहीं होगा। इंशाल्लाह मैं आपसे वादा भी करता हूँ, प्रॉमिस भी करता हूँ, वो टूर्नामेंट ऐसा करेंगे कि Gulbarga के इतिहास में लिखा जाएगा कि वैसा टूर्नामेंट कभी नहीं होगा इंशाल्लाह। और इस टूर्नामेंट में प्लेयर के फैसिलिटीज़ भी रखी गई है, खाने का इंतज़ाम भी किया गया है और रेस्ट रूम भी बनाने की कोशिश में है, रेस्ट रूम भी रखा गया है। और इंशाल्लाह अगर बारिश भी आती है तो स्टे भी करने के लिए हम प्लानिंग कर रहे हैं। उस दिन बारिश ना आए, अगर बारिश भी आए तो स्टे करने की जगह हम कोशिश कर रहे हैं। और मैं यही कहना चाहूँगा कि जितने भी Gulbarga के लोग हैं वो टूर्नामेंट को देखने के लिए आए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। टूर्नामेंट सक्सेस जब भी होता है जब दर्शक और ऑडियंस इस ग्राउंड पर मौजूद रहेंगे। और एक चीज़ जो है ना, उसामा के बारे में यही कहूँगा कि उसामा काफ़ी सालों से हमारे साथ मौजूद था और काफ़ी यादें भी है हमारे ग्रुप को लेकर, और हम काफ़ी थोड़े से सैड भी हैं, थोड़ी सी तकलीफ़ में भी हैं, क्योंकि छोटी सी उम्र में वो हमें छोड़कर चला गया। लेकिन मैं हमेशा अल्लाह से यही दुआ करेंगे, हमारी टीम सब दुआ करेंगे अल्लाह उसे जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम फरमाए और उसकी मग़फ़िरत फरमाए। और बस यही चाहूँगा कि उसके जो जो सपने थे, ख्वाहिश थे, इंशाअल्लाह वो नहीं है, लेकिन हम लोग करने की कोशिश करेंगे। बस।